हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों आप अपनी GK की टेक्स्ट बुक निकालिए और इसमें हम पढ़ रहे हैं स्पोर्ट्स। तो स्पोर्ट्स में आप जो अभी चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है X-treme Sports. X-treme Sports यानी कि ऐसे स्पोर्ट्स जो बहुत रोमांचक होते हैं, ठीक है। तो इसमें पेज नंबर 46 हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा और इसमें हमने देखा जो पिक्चर्स इस पेज में बनी है, जिस जिन स्पोर्ट्स की ये पिक्चर्स है, जैसे ये क्वाड बाइकिंग के बारे में हमने पढ़ा, हमने जिप लाइनिंग के बारे में पढ़ा, हमने यहाँ पे कयाकिंग के बारे में पढ़ा और यहाँ पे सर्फिंग के बारे में पढ़ा और ट्रैकिंग के बारे में पढ़ा। तो ये स्पोर्ट्स हैं। इसके बाद हम पेज नंबर 47 पे को आज हम पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो पिक्चर बना हुआ है, आप देख रहे हैं कि नीचे रिवर है और रिवर के ऊपर कुछ रोप्स लगी है और इन रोप से होते हुए जो स्पोर्ट्स मैन है वो क्या करते हैं, इसे क्रॉस करते हैं। तो यहाँ पर लिखा है I am going across on a rope bridge. इसे ब्रिज भी कहा जाता है, रोप ब्रिज कहा जाता है। रोप यानी ब्रिज यानी कि पुल, और कैसा पुल? रोप से बना हुआ पुल, यानी कि रस्सियों से बना हुआ पुल। और इससे क्या करते हैं, रिवर को क्रॉस करते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए हेल्प बॉक्स जो आप नीचे देख रहे हैं, इसमें एक नाम है रिवर क्रॉसिंग। तो ये जो स्पोर्ट्स है ये भी काफ़ी रोमांचक, अ, स्पोर्ट्स है जिसमें नदियाँ पार की जाती है, लेकिन किसी जनरल जो पुल होता है, ब्रिज होता है, उसके सहारे नहीं, बल्कि रोप ब्रिज के सहारे की एक सिरे से दूसरे सिरे पर रोप बांधी जाती है, यानी कि नदी के एक कोने से दूसरे कोने पर रोप बांधी जाती है और वहाँ से उन रोप के सहारे जो है रस्सियाँ, रस्सियों से, अ, रोप से, अ, नदी क्रॉस की जाती है। तो I am going across यानी कि मैं, अ, नदी को क्रॉस कर रहा हूँ, अ, ऑन अ रोप ब्रिज। कैसे कर रहा हूँ? रोप ब्रिज के सहारे। ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा rope, sorry river crossing. Next देखिए, ये पिक्चर बनी है, इसके बारे में लिखा है I am going down a slope by holding to a rope that is fastened to the top of the slope. तो I am going down यानी कि मैं नीचे की ओर जा रहा हूँ, अ स्लोप बाय होल्डिंग यानी कि पकड़े हुए, नीचे जो डाउन स्लोप होता है यानी कि जो ढाल होती है उस तरफ जा रहा हूँ, और होल्डिंग पकड़कर, क्या पकड़कर, एक रस्सी रोप, To a rope that is fast fasten यानी कि जो फास्टन यानी कि जो फंसा हुआ होता है, एक रस्सी जो फंसी हुई है जिसको बांधा गया है, कहाँ पर? टू the top यानी कि टॉप पर बांधा गया है, किसके? स्लोप के। जो ढाल है, ढाल का जो ऊपर का जो टॉप होता है वहाँ पर उस रस्सी को बांधा गया है और वो रस्सी नीचे की ओर जा रही है और मैं भी उस स्लोप से नीचे जा रहा हूँ। कैसे जा रहा हूँ? वो जो रस्सी है, वो जो रोप है, उसको पकड़ते हुए। तो जैसे यहाँ ऊपर वाले पिक्चर में आपने देखा कि नदी क्रॉस की जा रही है, तो यहाँ पर क्या किया जा रहा है? पहाड़, यानी कि एक ऐसा पहाड़ जिसमें स्लोप है, ऊपर से नीचे की ओर जा रहे हैं एक रस्सी के सहारे। इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है बच्चों रैपलिंग। ओके ओके, नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या आ जाएगा? रैपलिंग। यहाँ पर रैपलिंग आ जाएगी। इस, इस स्पोर्ट्स की क्या, क्या कहा जाता है? रैपलिंग, यानी कि ऊपर से नीचे की ओर जाते हुए, पहाड़ में ये ऊपर से नीचे की ओर जाते हुए, ठीक है, ये टॉप है, तो यहाँ से नीचे जाते हुए इसे कहा जाता है रैपलिंग। ओके, और ऊपर जाते हुए उसके बारे में हम नेक्स्ट अभी पढ़ेंगे इसके बाद। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, ये पिक्चर देखिए। I am moving on a board fixed to small wheels. तो आप देख रहे हैं कि जैसे पैरों के नीचे क्या है, एक बोर्ड है, उस बोर्ड पे क्या लगे हुए हैं? व्हील्स, यानी कि छोटे-छोटे टायर लगे हुए हैं। तो उसके थ्रू जो है वो आगे जा रहे हैं। I am moving यानी कि मैं आगे जा रहा हूँ, मैं आगे बढ़ रहा हूँ। कैसे जा, कैसे? ऑन अ बोर्ड, एक बोर्ड के ऊपर, जो कि फिक्स्ड क्या है, जिस पे क्या है, फिक्स है, छोटे-छोटे टायर फिक्स है, स्मॉल व्हील्स। ओके, तो इसे क्या, इस स्पोर्ट्स को क्या कहा जाता है? स्केट बोर्ड। तो ये जो आप देख रहे हैं नीचे, इसे कहा जाता है स्केट बोर्ड। स्केटिंग आपने देखा होगा, स्केटिंग करते हैं बच्चे, आप में से भी कुछ करते होंगे। तो जो पैरों के नीचे जूतों पर जो नीचे स्केटिंग रखा जाता है, एक बोर्ड होता है, उसके नीचे टायर होते हैं, उसके सहारे हम आगे आगे रोल होते हैं, आगे आगे बढ़ते हैं, तो उसे कहा जाता है स्केट बोर्ड। तो यहाँ पे हम स्केट बोर्ड लिख देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या पढ़ा, ऊपर से नीचे जाते हुए, पहाड़ से ऊपर से नीचे जाते हुए एक रस्सी के सहारे। लेकिन अब हम क्या पढ़ेंगे, नीचे से ऊपर जाते हुए। ये नीचे बॉटम है, बॉटम यानी कि सबसे नीचे, यहाँ से ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन हम बिना रस्सी के सहारे जा रहे हैं। कई बार हम रस्सी के सहारे जाते हैं और कई बार बिना रस्सी के भी जाते हैं। अक्सर दो प्रकार के रोमांचक गेम होते हैं, ये इसे कहा जाता है rock climbing. I am climbing, climbing मतलब चढ़ना, पहाड़ पर चढ़ना।
अ रॉकी वॉल यानी कि एक ऐसी दीवार है जो रॉकी दीवार है, यानी कि जो पहाड़ जैसी दीवार है या पहाड़ है, विद अ रोप, एक रस्सी के सहारे जा रहे हैं। तो ये यहाँ पर भी रस्सी के सहारे नीचे आ रहे हैं, यहाँ पर रस्सी के सहारे ऊपर जा रहे हैं। तो रस्सी के सहारे ऊपर जा रहे हैं, इसे कहा जाता है रॉक, रॉक क्लाइंबिंग, यानी कि रॉक यानी कि पहाड़, क्लाइंब यानी कि चढ़ाई करना, पहाड़ पर चढ़ाई करना, ठीक है। तो आप देखिए रॉक क्लाइंबिंग, और इस, ये, इसी में एक X-treme Sports, एक और स्पोर्ट्स होता है इसी में पहाड़ चढ़ने का, वो होता है बिना रस्सी का, विदाउट रोप, यानी रस्सी के बिना पहाड़ चढ़ना, वो भी रॉक क्लाइंबिंग होता है। लेकिन इसमें क्या दिया गया है, विद अ रोप, यानी कि रोप के सहारे, रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ रहे हैं, ऊपर चढ़ रहे हैं, यानी कि क्लाइंब कर रहे हैं, चढ़ रहे हैं। तो रॉक क्लाइंबिंग यहाँ पे आ जाएगा, रॉक क्लाइंबिंग। ये है इस स्पोर्ट्स को नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे जाते हुए को क्या कहेंगे, रैपलिंग। यहाँ पर आपने रैपलिंग लिखा या लिखेंगे अब, ठीक है। और ये नीचे से ऊपर जाते हुए, ऊपर चढ़ते हुए क्लाइंबिंग, रॉक क्लाइंबिंग, ओके। चलिए अब यहाँ पर एक देखिए do it लिखा है, यहाँ पे क्या है, आ, एक स्पोर्ट्स का एक पिक्चर है और नीचे क्या है, कुछ नाम दिया गया है लेकिन जम्बल्ड कर रखा है। क्या किया है, जम्बल्ड कर रखा है। तो इसमें हमने क्या करना है कि इस नाम को सही, इस स्पेलिंग को सही क्रम में लगाना है। तो क्या है, क्या बनेगा इसका, आप देखिए B G N U E E, तो इसे पढ़ा जाएगा बंजी। तो बंजी कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पर देखिए bungee, B U N G E E, ये इसकी सही स्पेलिंग है, ठीक है। तो इसे कहा जाएगा बंजी। और आगे क्या लिखा गया है, आगे क्या स्पेलिंग है, T R M P L N A O I E. तो ये तो कोई शब्द नहीं बन रहा है, लेकिन ये एग्जैक्ट शब्द क्या है, ट्रैम्पोलाइन। तो ट्रैम्पोलाइन कैसे लिखा जाएगा, इसको सही क्रम में लिखेंगे तो T R A M P O L I N E, trampoline, okay. तो आज के वीडियो में हमने क्या किया, सिर्फ पढ़ा है इसे। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, लिखेंगे, हम राइटिंग करेंगे नोटबुक पर, जो GK की नोटबुक है। तो आपने क्या करना है, अभी तक जो आज हमने पढ़ा है इसे एक बार फिर से लर्न करना है, ठीक है। इस वीडियो को एक बार फिर से देखना है, सुनना है और इस चैप्टर को लर्न करना है, ओके।